बच्चों, आज की इस वीडियो में देखेंगे एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका 2023-24 की आपकी न्यू बुक है, कक्षा आठ, विषय हिंदी। तो चलिए आज की वीडियो में देखेंगे पाठ अठारह। पाठ अठारह में है युद्ध गीता। तो चलिए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पहला क्वेश्चन आता है आपका बहुविकल्पीय प्रश्न। क्वेश्चन नंबर पहले में है, मरकट शब्द का अर्थ होगा तो इसमें से जो है आपका सही सही उत्तर होगा बी नंबर बंदर। दूसरे में है अस कही सम्मुख सम्मुख फौज रंगाई पंक्ति में रेखांकित शब्द का विलोम शब्द क्या है? आपको उत्तर में करना है सी विमुख। तीसरे में है विभीषण किसके मित्र थे? तो आपको उत्तर में करना है डी नंबर राम के। चौथे में है आदि कवि किसे कहा जाता है? आपको उत्तर में करना है वाल्मीकि। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पांचवें में है राव नुरथी बिरछ रघुबीरा देखी विभीषण भया अधीरा मात्राओं की गणना कर गणना कर बताइए यह कौन सा छंद है? तो आपको उत्तर में लिखना है चौपाई। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है रिक्त स्थानों वाले, तो आपको जो है प्रश्न क्रमांक छः में यहाँ पे भरना है महर्षि वाल्मीकि, सात में भरना है आपको विभीषण, आठ में भरना है आपको विसर्ग संधि और नौवें में भरना है आपको छंद, इसके बाद दसवें में भरना है आपको उपमा। आप इस तरह भर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका अति लघुत्तरीय प्रश्न। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में है, तुलसीदास ने अपने ग्रंथों की रचना किसको केंद्र में रखकर की है? आपको उत्तर मिले हैं तुलसीदास जी ने अपने ग्रंथों की रचना श्री रामचंद्र जी को केंद्र केंद्र में रखकर की है। इसके बाद बारह में श्री राम ने धर्म रथ का सारथी किसे बताया है? आपको उत्तर में करना है श्री राम ने धर्म रथ का सारथी परमात्मा को बताया है। इसके बाद नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर तेरह में है नाथ नाथ ना नाथ ना रथ नहीं तनपद तनपद त्राना के ही विधु जितब वीर बलवाना। पंक्ति का अर्थ पंक्ति का अर्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो आपको उत्तर में लिखना है विभीषण बोले हैं हे नाथ आपके ना रथ है ना तन की रक्षा करने वाला कवच है, वह बलवान रावण किस प्रकार जीता जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका चौदह में रावण ने युद्ध भूमि में आकर क्या घोषणा की? आपको उत्तर में करना है रावण ने कहा कि हे श्रेष्ठ वीरों आप सभी सुने, आप आप सभी वानरों और भालुओं के समूह को मसल डालो। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह में है राम रावण युद्ध के समय विभीषण क्यों चिंतित थे? आपको उत्तर में करना है विभीषण रामचंद्र जी से बहुत प्रेम करते थे। प्रेम की अधिकता होने के कारण विभीषण के मन में संदेह उठा कि रामचंद्र जी कुछ युद्ध में रावण पर विजय प्राप्त नहीं कर सकेंगे। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक सोलह। सोलह में है चतुरंगिनी सेना से आप क्या समझते हैं? आपको उत्तर में करना है जिस सेना में हस्ती अश्वरथ पद्धति माने जाते हैं उस सेना उस सेना को चतुरंगिनी सेना कहा जाता है। सत्रह में सिंह शब्द के दो पर्यायवाची लिखते हुए उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। आपको उत्तर में लिखना है सिंह, शेर, वनराज। पहला है शेर, तो आपको वाक्य में प्रयोग करना है, शेर जंगल का राजा कहलाता है। दूसरा है वनराज, जंगल में सबसे खतरनाक जानवर वनराज है। आप इस तरह कर लीजिएगा। इसके बाद आता है आपका प्रश्न क्रमांक अठारह। अठारह में है बल विवेक दम परिहित घोरे क्षमा कृपा समता रजु जोरे, उपर्युक्त पंक्तियों का भावार्थ लिखिए। तो आपको उत्तर में लिखना है बल विवेक क्षम तथा बल विवेक दम तथा दूसरों की भलाई करने की भावना के घोड़ा को भावना के घोड़ों को क्षमा कृपा और समानता की रस्सी से रस्सी से जोड़ा गया है, उस रथ से विजय प्राप्त होती है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका दीर्घोत्तरी प्रश्न। प्रश्न क्रमांक उन्नीस में प्राचीन काल में होने वाले युद्ध एवं वर्तमान में होने वाले युद्ध में क्या क्या अंतर है, विस्तार से लिखिए। आपको उत्तर में करना है प्राचीन काल में होने वाले युद्धों में हाथी, घोड़े, ऊंट आदि जानवरों का प्रयोग करते थे, सवारी के रूप में किया जाता था। वर्तमान में होने वाले युद्धों में ट्रक, बस, रेल, हवाई जहाज, हेलीकॉप्टर आदि का प्रयोग सवारी के रूप सवारी के रूप में किया जाता है। प्राचीन काल के युद्धों में धनुष, बाण, भाला, तलवार आदि हथियारों से हथियारों का प्रयोग किया जाता था। वर्तमान में युद्ध तोपों युद्ध तोपों, मिसाइलों, मशीन गनों इत्यादि सो इत्यादियों से लड़ा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका प्रश्न क्रमांक बीस। बीस में रावण की सेना के विषय में विस्तार से लिखिए। तो आपको उत्तर में लिखना है लंका नरेश रावण की रावण की सेना युद्ध क्षेत्र की ओर जब जब प्रयाग प्रस्थान कर रही थी तब उसके चलने से जो धूल धूल उड़ी उससे सूर्य छिप गया, हवा भी थक गई, पृथ्वी हवा भी थक गई, पृथ्वी भी व्याकुल होने लगी। रणभेरी और युद्ध के युद्ध के नगाड़े इस तरह बजने लगे मानो प्रलय के समय के बादल गरजना गरजना कर रहे हो। तो आप इस तरह कर लीजिएगा। ये था आपका लास्ट क्वेश्चन। यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।